हेलो दोस्तो मैं हूँ दानिश, स्वाकर था आपका डिजीटल दानिश में दोस्तो इस वीडियो में मैं बहुत इंपोर्टन टॉपिक पर बात करने वाला हूँ क्योंकि बहुत सारे मेरे व्यूर ऐसे हैं, बहुत सारे इंडियन व्यूर्स ऐसे हैं इनको अच्छी इंग्लिश नहीं आती, जिनको इंग्लिश पढ़ने में दिक्कत होती है और कहीं ने कहीं कुछ ने कुछ प्रॉब्लम होती है, चीजे सारी समझ में नहीं आती तो ऐसे वीवर्स को हम कैसे टारगेट करेंगे, कैसे हम उनको अपनी वेबसाइड हिंदी में दिखाएंगे वो भी ड्रॉप शिपिंग वेबसाइड, मतलब Shopify के स्टोर को कैसे हिंदी में कंवर्ट करेंगे गूगल में सर्च कर लेते हैं convey this यह application का नाम है और इसकी website ओपिन कर लेंगे आप कुछ इस तरीके से इसकी website दिखेगी और हम चलेंगे अब अपने Shopify के store पे तो सीधे चलेंगे हम अपने apps पे apps पे click करेंगे और इसके बाद यहाँ click करेंगे विजिट Shopify app store पर और यह हमारे सामने Shopify app store खुल चुका है और इसमें हम सर्च करेंगे तो जैसे ही मैंने convey this सर्च किया तो आप देख सकते हो यह कुछ first पे ही translate your store convey this application open हो चुकी है यह free of cost है रेटिंग भी काफी अच्छी है 4.6 की रेटिंग है अभी नहीं आप है तो अभी जादा installation नहीं है इसके इसको open कर लेंगे यह इन्होंने इसका use का कैसे इसको use करना है एक video demo बना रखा है और translate your website and sell more item globally देखो यह जो website है यह खाली एक language के लिए नहीं यह multi-language website मतलब आप इसमें इन्होंने जो option दे रखा होगा मैं अगर बात करूँ तो multi-language website create कर सकते हो create content मतलब अपने content को translate कर सकते हो attract global audience मतलब अपनी ओडियंस आप अपनी audience को target कर सकते हो देखो क्या होता है जैसे हम अगर दोस्तों मैं Canada की ही बात करूँ जैसे हम US के बाद अगर हम Canada सबसे बड़ा country है target जिसको हम drop shipping के लिए target करते हैं तो Canada की अगर मैं बात करूँ तो Canada में भी English के अलावा दो language और हैं जो कि foreigner उनको बहुत जादा बोलते हैं वहां के जो लोग है उनको बहुत जादा prefer करते हैं जैसे Spanish हो गई और French हो गई तो French language हम अपने हमसे French तो आती नहीं है तो हम उनको कैसे target करेंगे हम अपने English वाले store को ही French में convert कर देंगे ताकि वो जो हमारे product का description होगा उसको वो लोग अच्छे से समझ सकें और read कर सकें तो यह बहुत अच्छा तरीका होता है language change करके वहां की audience को target करने का तो यह app है उससे related जिससे हम अपने audience को target कर सकते हैं different language के साथ में तो यह कुछ features हैं जो आपको मिल रही हैं जैसे अगर मैं बात करूँ इसमें 92 language आपको मिल रही है इसमें 2 minutes में install हो जाएगा यह analytics dashboard भी दे रही है आपको simple interface है इसक connection मिल जाएगा जिससे वह language में convert कर सकता है किसी भी language को convert कर सकता है वो मैं आपको दखाऊंगा आपको किस तरगे से कर रहे जाएगा तो दोस्तों यह कुछ इस application कनवे दिसका मैंने आपको introduction दिया अब इसको जल्दी से add कर लेते हैं यहां से और add करने के बाद इसकी कुछ setting देखते हैं क्या क्या setting हमें मिलेगी जैसे अब भी हमने add कर लिया इसको install app कर लेते हैं जल्दी से अपने store में तो यह app हमारे सामने आच चुकी है अब इसको हम open कर लेंगे एक बार चलिए इसके dashboard की बात करते हैं domain में मेरी website का जो domain होगा वो यहां पर आ चुका होगा यह मेरी website Shopify का एक store है जिसको मैं डाला इसमें और setting पर आके हमें source language जो है हमारे store की language है वो English है और यहां से आप फिर भी अपनी कोई भी language select कर सकते हो देखो बहुत सारी language है यहां पर इसमें और पेंगॉली भी है इसमें good क्योंकि हमारे भी south में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो English नहीं जानते हिंदी भी नहीं जानते तो वहां पर उन लोगों को target करने के लिए हम यहां भी मतलब इंडिया में भी काफी सारी language में available हैं जिसको हम target कर सकते हैं तो मैं इसमें हिंदी करके देखता हूं हिंदी है अव refresh कर लेते हैं इसको यहां से हटा देते हैं ओके तो आप देख सकते हो यहां पर English लिखा हूँ आ रहा है और जैसी में इस पर click करूँगा तब यहां पर Hindi भी आ रहा है मतलब आप इस app के through यह आईकन आया है और अब आप इसको Hindi में भी convert कर सकते हो चलो जल्दी से करके देख चली तो एक product ले लेते हैं जल्दी से यह पहला ही product है मैं इसको select कर लूँगा इस पर click कर देते हैं और आप देख सकते हो इसमें सब कुछ अभी English में लिखा हुआ है चाहें जो भी text है वो सारा English में आ रहा है आपके सामने है सारी चीजे और अब हम game देखेंगे इस app का इस प्रोडूकर इसुब में है इस पर हिंदी पी click करेंगे great तो मीरा जो product का title name है वो तक हमारा हिंदी में आ चुका है और यहां सारा description हिंदी में है then यह description भी हिंदी में आ गया image के ओपर जो text सा वो भी हिंदी में आ चुका है конवर्ड हो चुका है और यह सारी चीज़े हिंदी में convert हो चुकी है ग्रेट तो दोस्तो ये थी application convey this और इसने हमारे store को एक दूसरी language में change कर दिया 92 language है आप उसमें भी अपने store को convert कर सकते हो आप option दे सकते हो इसका free plan जो है उसमें एक language है तो उसको भी आप use करके check कर सकते हो अगर अच्छा response मिल ला है आपको language के तूर क्योंकि मेरे सामने भी काफी problem आती है इस तरीके से के लोग को English समझ में नहीं आती और वो उसको Hindi में पढ़ना चाहते हैं या फिर गुजराती में पढ़ना चाहते हैं तब उन लोगों के लिए काफी अच्छा रहेगा ऐसे reason को target करने के लिए यह application अच्छी साबित हो सकती है दोस्तों यह जो series चल लाई है dropshipping in India तो इंडिया में dropshipping कैसे करें तो उस series में यह हमारे लिए एक helpful app हो सकती है तो यह आप इसको app को install कर सकते हो अपने dropshipping Shopify store में और यह wordpress के लिए भी available है वैसे तो ठीक है तो मैं इसका link का description में डाल दूँगा आप वहाँ से इसको install कर लो यह series जो चल लाई है dropshipping in India इससे related कोई question है तो आप बेधड़क question कर सकते हो और facebook पे मैंने आपके लिए एक special group बना दिया है Indian dropshipping के नाम से नीचे मैं description में उसका link डाल दिया है आप वहाँ से group join करो और discuss करो लोगों से मिलो क्योंकि वहाँ पर वही लोग join कर रहे हैं जो कि इंडिया में dropshipping करना चाहते हैं तो एक दूसरे के help करेंगे हम एक परिवार की तरह रहेंगे एक दूसरे के help करेंगे तो ही हम आगे बढ़ पाएंगे दोस्तो मेरा यहाँ पर channel का सिर्फ यही मकसद है कि मैं लोगों को बता सकूँ कि इंडिया में आप इंडिया में ही रहे कि इंडिया में product basic कितना पैसा कमा सकते हो तो motivational के लिए मैं कुछ update भी डालते रहता हूं अपने stores की जो मेरे store में run कर रहा हूं मेंसे मैं कुछ store की update डालते रहता हूं ताकि आप लोग motivate हो जाओ दोस्तो अगर आप ये market में अगर course करोगे तो इतनी deep knowledge आपको नहीं देगा और वीडियो को like करो और इस वीडियो को जादा जादा पहलाओ कोशिश करो चैनल हमारा grow करे जैसे जैसे चैनल grow करेगा मैं अच्छे ची knowledge आपके साथ share करूँगा और ये परिवार हमारा बढ़ेगा जितना हमारा परिवार बढ़ेगा तो हम सब लोग जादा जादा पैसा कमाएंगे मेरा मकसद है कि आप घर बैठके drop shipping से legal way में अच्छे तरीके से long term lifetime तक पैसा कमा सकें और ये business ऐसा होने वाला है जिसमें आपके बच्चे तक बैठके खास सकते हैं आप तक limited नहीं रहने वाला है तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ मुझे दीजिये जाज़त जाहिन जाह भारत